हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब के चैनल में और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप सभी लोगों को अपने फोन में इस्टाग्राम के अप्लिकेशन में आपको इस तरीके से प्रॉबलम आती है यहाँ पे लिखा रहता है feedback required तो इस प्रॉबलम को आपको कैसे solve करना है वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो बेसिकली आपको इस प्रॉबलम को solve करने से पहले आपको यह जाना जरूरी है कि यह प्रॉबलम आपके फोन में क्यों आता है तो अगर आपके फोन में network वगरा का issue होता है या तो फिर आपने यहाँ पे अपने फोन में इस्टाग्राम का जो application है उसको बहुत दिनों से update नहीं किया रहता है तब आपको यह problem दिखाई देती है तो सबसे पहले तो आप अपने फोन में network issue को दो देख लिजिए एक बार कि आपके फोन में network है कि नहीं है और उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले play store में जाके आपको अपने फोन में instagram का जो application है वो update कर लेना है उसके बाद यहाँ पे आपको setting को open करना है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको application वाले option पे जाना है उसके बाद यहाँ पे आपको manage application में जाना है और यहां पर आपको search bar पे click करना है और guys यहां पर आपको लिखना है Instagram तो इस तरीके से आप जो है लिख लिजिए और search किजिए और उसको open कर लिजिए open करने के बाद यहां पर आपको data uses को option आता है तो यहां पर आप click करेंगे उसके बाद यहां पर आपको wifi और mobile लेटा दोनों को option आएगा दोनों को आप जो है enable कर लिजिए और okay कर लिजिए जैसे ही आप इस तरीके से जो है setting करेंगे तो उसके बाद guys यहां पर आपको बिल्कुल भी कोई भी issue नहीं आएगी और अगर आपको कोई issue आ रही है तो आप मेरे को comment करके बता सकते हैं तो guys अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और channel को subscribe भी कर लिजिए